मैं dr pushpa maharaj, विभागाध्यक्ष, hindi विभाग, Mahila College Dalmianagar. आज मैं आपको ba part 3 की छात्राओं के लिए फिफ्थ पेपर में छायावादोत्तर काव्य संग्रह के में जो Kedarnath Agrawal जी को आपको पढ़ना है, उनका Kavya Parichay मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। के, Kedarnath Agrawal प्रगतिवादी काव्य धारा के प्रतिनिधि कवियों में से एक हैं। प्रगतिवाद छायावाद के बाद के काव्य आंदोलनों में, में से मुख्य आंदोलन है। Kedarnath Agrawal व्यापक सामाजिक चेतना के कवि हैं। उन पर मार्क्सवादी विचारधारा का प्रभाव दिखाई देता है और उनका झुकाव जन की तरफ रहा है और ग्राम्य प्रकृति के प्रति उनका लगाव उनके कविताओं में हर जगह परिलक्षित होता है। अपनी कविताओं के बारे में स्वयं कवि का कहना है कि मेरी कविताओं में मेरा अनुभूत व्यक्तित्व तो है ही, साथ ही उसमें युगबोध और यथार्थबोध भी है। एक ओर वह व्यक्तित्व में भरपूर डूबी हुई है, दूसरी ओर वह व्यक्तित्व से हटी हुई तटस्थ भी है और वह तटस्थता मेरे व्यक्तित्व के बाहर काव्य क्षेत्र में जीवित रखती है। अग्रवाल जी ने अपना कवि जीवन प्रेम और श्रृंगार की कविताओं से प्रारंभ किया। इन कविताओं में प्रणय संवेदना का आधिक्य है और वास्तव में ये जो है वो उनकी किशोरावस्था की जो मनोभावना थी उसका परिणाम दिखाई देता है। उनका एक काव्य संग्रह है नींद के बादल, जिसमें ऐसी ही किशोर मनोभावना से परिपूर्ण प्रणय संवेदना की कविताएं संग्रहित हुई हैं। और यह जो कवि इनमें इस नींद के बादल कविता संग्रह की जो कविताएं हैं वो प्रकृति में गहरी जीवन आस्था भी उसमें दिखाई देती है। प्रकृति से जुड़ी हुई गहरी जीवन आस्था भी उसमें दिखाई देती है और केदारनाथ की दृष्टि प्रकृति के साथ साथ चलती है। उनके बहुत सारे आप जो प्रकृति की कविताएं देखेंगी उनमें प्रकृति और लोक परिवेश, सामाजिक सांस्कृतिक चेतना हर कविता में उपस्थित दिखाई देती है। और इस प्रकार वो तुलसी, निराला, नागार्जुन की भांति लोक जन के कल्याण से जुड़े हुए कवि बन जाते हैं। मुख्यतः मानववादी कवि हैं वे और जनता के बीच रहकर उनके कल्याण के लिए उन्होंने संघर्ष किया है अपने जीवन में।
उनकी जो प्रकृति है वो भी देखिए आप तो बिल्कुल ग्राम से जुड़ी हुई है। ग्राम, गांव का जो एक चित्रण है वो उनकी कविताओं में बहुत ही ज़्यादा दिखाई देता है। अब जैसे उनकी सबसे प्रसिद्ध कविता जो बासंती हवा की पर है, वो कविता जो है बासंती हवा, उसमें आप देखेंगी कि जो हवा है वो ऐसा लगता है जैसे कि कोई उछलती कूदती हुई गंवई लड़की हो, गांव की कोई ग्रामीण बाला हो। और वो जो कविता है वो प्रकृति की विविधता और काव्यात्मक तन्मयता दोनों आपको उसमें दिखाई देगा। तो इसमें जैसे कवि ने जो नई उद्भावनाएं की हैं, नई उद्भावनाएं क्या मतलब वो जो आप आज तक जो हवा होती थी उपवन से, बागों से जुड़ी हुई होती थी, लेकिन उसको उन्होंने गांव से जोड़ दिया। आ, और वो जो मस्त बासंती हवा के जो क्रियाकलाप हैं वो पढ़कर आप जब वो कविता पढ़ेंगी तो आपको लगेगा कि जैसे आप बिल्कुल जुड़ गई और वो एक मस्त अल्हड़ लड़की के रूप में दिखाई देती है। जैसे बसंती हवा, चढ़ी पेड़ महुआ, थपा थप मचाया, गिरी धम से, फिर चढ़ी आम ऊपर, उसे भी झकोरा, किया कान में कू, उतर कर भगी में हरे खेत पहुंची, वहां गेहूं में लहर खूब मारी, पहर दो पहर क्या अनेकों पहर तक इसी में रही मैं, खड़ी देख अलसी लिए शीश कलसी, मुझे खूब सूझी, हिलाया झुलाया गिरी ना कलसी, इसी हार को पा, हिलाई ना सरसों झुलाई ना सरसों, हवा हूँ हवा मैं बसंती हवा हूँ। तो आप देखिए कि इस कविता में जो बसंती हवा है वो बिल्कुल उपवन से निकलकर गांव में पहुंच गई है। और इसी के साथ इनके जो कविताएं हैं उनमें आप देखेंगे प्रकृति चित्रों में जीवन की अभिव्यक्ति भी दिखाई देती है। और ऐसा नहीं लगता कि कवि किसी आरोप कर रहा हो किसी चीज़ पर, जैसे प्रकृति का आरोप कर रहा, वो इतना स्वाभाविक वर्णन है, इतना सजीव वर्णन है, इतनी सूक्ष्म निरीक्षण उसमें कवि की दिखाई देती है कि ऐसा लगता है कि जैसे हम इसको बिल्कुल अपने सामने देख रहे हों। जैसे उनकी एक कविता है चंद्र गहना से लौटती बेर, और इसमें उन्होंने फसल के स्वयंवर की झांकी प्रस्तुत की है। आप कविता को देखिए कि बिल्कुल आप उसकी कवि की उसमें सूक्ष्म निरीक्षण दृष्टि एकदम साफ दिखाई देती है।
एक बित्ते के बराबर यह हरा ठिंगना चना, बांधे मुरेठा शीश पर छोटे गुलाबी फूल का सज कर खड़ा है, पास ही मिलकर उगी है बीच में अलसी हठीली, देह की पतली कमर की है लचीली, नीले फूले फूल को सिर पर चढ़ाकर कह रही है, जो छुए यह दूं हृदय का दान उसको। तो इस तरह इनके में प्रकृति जो है वो अनेक रूपों में दिखाई देती है। जब कभी वो जीवन में निराश हो जाते हैं तो उस समय प्रकृति उनको जीने का आस देती है, और जब वो आस देती है तो उस समय एक नई सौंदर्य संवेदना भी मानो उदित हो जाती है। जैसे निम्न इस कविता में आप देखिए, जहाँ वो धूप को खरगोश के रूप में प्रस्तुत करते हैं। कहते हैं, धूप नहीं यह बैठा है खरगोश पलंग पर, उजला रोएदार मुलायम, इसको छूकर ज्ञान हो गया है जीने का फिर से मुझको। मतलब प्रकृति यहाँ उनको बिल्कुल जीने का आस दे जाती है, निराश जीवन में आशा भर देती है। उनका प्रकृति प्रेम मानवीय संदर्भों से युक्त है। प्रकृति मानवीय संवेदनाओं से भरपूर्ण है। कवि के लिए मानव निरपेक्ष प्रकृति का कोई महत्व ही नहीं है। जब प्रकृति मानव सापेक्ष होती है तब वो कवि उसे ज़्यादा महत्व देता है, और इसीलिए जो प्रकृति है उन्हें मुक्ति की प्रेरणा देती है। मुक्ति का मतलब यहाँ आज़ादी से है कि जो जो मनुष्य होता है उसके जीवन में बहुत सारे बंधन होते हैं, लेकिन प्रकृति जो होता है वो उन्मुक्त है। तो उस प्रकृति की उन्मुक्तता को अपनाता है कवि, और ऐसा उसे ऐसा लगता है कि जैसे प्रकृति मानव को मुक्ति का संदेश देती है, मुक्ति की प्रेरणा देती है। जैसे वो कहते हैं, एक लाइन में बताऊं मैं, कि खुल गया हूँ मैं धूप में धान के खेत की तरह। तो ये जो लाइन है वो ये दिखाता है कि वो प्रकृति की उन्मुक्तता को, प्रकृति के की जो स्वतंत्रता है, प्रकृति की जो आज़ादी है, प्रकृति में जो खुलापन है, वो इन सारी चीज़ों को प्रकृति से अपनाते हैं और ऐसा लगता है कि प्रकृति उन पर ये प्रभाव डालती रहती है। तो इस तरह उनकी कविता, उनकी कविताओं में, उनके काव्य में जो प्रकृति है वो ऊर्जा, उत्साह और जीवन शक्ति बनकर आती है। तो ये था इनका प्रकृति वर्णन। और इसके बाद लेकिन इनके काव्य में सब सिर्फ प्रकृति ही नहीं है, बल्कि वो आगे चलकर जो कवि की कविता यात्रा जो चलती है तो उसने अपनी बदली दृष्टि का परिचय कविताओं के माध्यम से दिया है।
अपने दूसरे काव्य संग्रह युग की गंगा की भूमिका में कवि ने कहा है, कवि ने स्वयं स्वीकार किया है कि अब hindi कविता न तो रस की प्यासी है, न अलंकार की इच्छुक और न संगीत के तुकांत पदावली की भूखी। अब वह चाहती है कि किसान की वाणी, मजदूर की वाणी और जन मन की वाणी बन जाए। तो ये अब वो उसकी वाणी बनना चाहती हैं और आगे चलकर जो कवि का प्रकृति प्रेम है वह थोड़ा बदल जाता है और कवि का जो यह वक्तव्य है उनकी प्रगतिवादी मान्यताओं की पुष्टि करता है। वास्तव में यहाँ आकर कवि जो है वो जो किशोरावस्था की प्रेम की प्रणय संवेदना, जो प्रेम की भावना थी, प्रेम का पाश था, बंधन था, उससे मानो वो मुक्त हो गया है, छूट गया है और अब यथार्थ के धरा पर, धरातल पर खड़ा हो गया है। और यहाँ पर आकर जो कवि है वो सामाजिक विसंगतियों पर गहरी चोट करता है, समाज के शोषित दलितों को काव्य में स्थान देता है। चंदू, चैतू, राम परदारथ, राम निहोरे आदि कविताएं, बुंदेलखंड के आदमी जैसी कविताएं इस का प्रमाण है कि उनकी कविता यात्रा में उनकी दृष्टि बदल गई है, थोड़ा सा परिवर्तन उसमें आ गया है। केदार Kedarnath Agrawal के कविताओं की एक विशेषता और है और वह है कि उनकी कविताओं में लोक धुनों पर आधारित बहुत सारे गीत मिलते हैं और इन गीतों को बहुत ही लोकप्रियता और प्रसिद्धि भी मिली है। उन्हें संगीत से बहुत प्रेम था और रामविलास शर्मा ने एक जगह लिखा है कि कविता के अलावा केदार को संगीत से भी प्रेम है। जब दिल्ली में थे तो मैंने टेप की हुई सुलोचना बृहस्पति की मालकोश की बंदिश उन्हें सुनाई और वह उन्हें बहुत पसंद आई। जितने दिन वह यहाँ रहे, प्रतिदिन एक बार वह यह बंदिश सुना करते थे। तो रामविलास वर्मा ने, शर्मा ने जो कुछ भी कहा है, ये जो उनकी लाइनें हैं वो ये दर्शाती हैं कि Kedarnath Agrawal को संगीत से बहुत प्रेम था और यह संगीत प्रेम उनकी कविताओं में दिखाई देता है। उदासी भरी कविता हो या उल्लास की कविता हो, उसमें संगीत कहीं ना कहीं उपस्थित है और उनकी कविताओं में जो उनका संगीत है उसमें गहराई है। वो ऐसा नहीं कि उथलापन है बहुत ही, जैसे अब अभी मैं उदाहरण आपको देंगी दूंगी उनकी कविता की तो आपको वो समझ में आएगा कि कितनी गहराई है उनके संगीत में।
गीत विधा में कवि ने कुछ निजी प्रयोग भी किए हैं और ये जो है वो उनकी कविताओं में हर जगह दिखाई देता है। जैसी उनकी एक प्रसिद्ध कविता है, माझी ना बजाओ बंशी। अब इस कविता को आप सुनिए तो आपको लगेगा कि संगीत से उन्हें कितना लगाव था। माझी ना बजाओ वंशी, मेरा मन डोलता, मेरा मन डोलता है जैसे जल डोलता है, जल का जहाज जैसे पल पल डोलता, माझी ना बजाओ वंशी मेरा प्रण टूटता। तो ये एक लंबी कविता है और ये अब hindi साहित्य में अपने ढंग का यह अकेला गीत है जो संगीत को इस नए रूप में प्रस्तुत करता है। आगे चलकर कवि जब Kedarnath Agrawal ने प्रगतिवादी धारा को ज़्यादा अपने कविताओं में डालना चाहा तो कुछ कविताएं उनकी बिल्कुल सतही नारेबाजी सी हो गई हैं और इस तरह की कविताओं में आरोपित प्रगतिशीलता स्पष्ट दिखाई देती है और वो प्रचार सी लगती है, मानो प्रगतिवादी धारा की का प्रचार कर रही हो। लेकिन ऐसी कविताएं कम ही हैं, लेकिन कुछ कविताएं हैं और उस समय ऐसा लगता है कि प्रकृति के अनूठे एवं अछूते चित्रकार कवि ने कहीं-कहीं प्रकृति के ऐसे लैंडस्केप उड़े हैं जिनमें अतृप्त वासना के दर्शन होते हैं। ये उसी का प्रभाव है। तो इनकी एक कविता है स्टैचू, जिसमें कविता जो कविता इनकी इस विचारधारा में इनको प्रमाणित करती है। आगे चलकर उनकी कविताओं में आशा एवं विश्वास की जो लहर कवि के काव्य में है वह बहुत ही ज़्यादा परिलक्षित होने लगती है। भविष्य के सुंदर होने की जिस संभावना को लेकर कवि चला है उसका संकेत बालक ने कविता में मिल जाता है। ताल को कपा दिया कंकड़ से बालक ने, ताल को कपा दिया, ताल को नहीं अनंत काल को कपा दिया। तो ये जो कविता है वो उनके आशा और विश्वास को दिखाती है। तो इनकी जो केदारनाथ है, वास्तव में Kedarnath Agrawal हैं, उनकी जो उनका जो जीवन दर्शन है वो जीवन का, जीवन में के प्रति आस्था बहुत गहरी उनके जीवन दर्शन में दिखाई देती है, उनकी कविताओं में दिखाई देती है। तो केदार जो हैं वो गहरी जीवन आस्था के कवि हैं और यही उनके कवि व्यक्तित्व का बीज गुण है, अशोक त्रिपाठी ने कहा। और वो हर तरह की कविताएं उनके, उनके साहित्य में दिखाई देती है। इस विषय में अशोक त्रिपाठी ने लिखा है कि केदार धरती के कवि हैं, खेत खलिहान कारखाने कचहरी के कवि हैं, इन सबके दुख दर्द संघर्ष और हर्ष के कवि हैं। वे पीड़ित और शोषित मनुष्य के पक्षधर हैं, वे मनुष्य के कवि हैं। मनुष्य बनना और बनाना ही उनके जीवन की तथा कवि कर्म की सबसे बड़ी साध और साधना थी। और वास्तव में यही मानव के प्रति प्रेम, जीवन के प्रति प्रेम, जीवन के प्रति गहरी आस्था, ये उनके व्यक्तित्व का मूल गुण है और उनके काव्य उन्मेष का मूल मंत्र भी यही है और उनके काव्य उपलब्धि का सार भी यही है। धन्यवाद। के कवि हैं, वे पीड़ित।